Hello everyone, welcome to my YouTube channel Avnish sir. आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं area of an isosceles triangle with derivation, यानी Isosceles Triangle का जो एरिया होता है उस एरिया का हम लोग डेरिवेशन इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो आइए सबसे पहले हम क्वेश्चन के तौर पर डालते हैं इसको। Question, prove that prove that area of an isosceles triangle equal b by 4 into square root of 4a square minus b square, square units में होता है, ठीक है, स्क्वायर यूनिट्स। यहाँ जो Isosceles Triangle है तो Isosceles Triangle में आपको पता है कि दो साइड इक्वल होता है, तो ए जो है इक्वल साइड को इंडिकेट कर रहा है और साथ साथ बी जो है बेस को एक तरीके से इंडिकेट कर रहा है। यहाँ पे हम वेयर करके लिख सकते हैं ए जो है ईच ऑफ इक्वल साइड्स, यानी दो साइड इक्वल होता है उसको ए माना गया, एंड बी जो है इसको आप बेस मान सकते हैं, यानी थर्ड साइड हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसका डेरिवेशन करते हैं तो सबसे पहले डेरिवेशन करने के लिए आपको जानकारी होना चाहिए कि ट्रायंगल का जो एरिया का बेसिक फार्मूला होता है ये one by two base into height होता है। उसी बेसिक फार्मूला का यूज करके यहाँ भी हम प्रूव करने वाले हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं कि Isosceles Triangle ड्रॉ करते हैं। यहाँ से सपोज करते हैं कि ए बी सी जो है एक Isosceles Triangle है। आइसोसेलेस है तो डेफिनेट है कि दो साइड इक्वल होगा, तो यहाँ हम ए बी और ए सी को इक्वल साइड लेकर के चलते हैं, तो ये आपका ए यूनिट हो जाएगा, तो ये भी कितना हो जाएगा, ए यूनिट हो जाएगा, और बी सी जो है इसको हम बी यूनिट सपोज कर लेते हैं। अब इस ट्रायंगल का एरिया बताने के लिए जनरल फार्मूला आपको पता है कि one by two base into height. फिलहाल अगर हम बी सी को बेस लेकर के चलते हैं तो बेस बी सी के लिए एक कॉरेस्पॉन्डिंग हाइट का भी जरूरत पड़ेगा। तो बी सी के जस्ट अपोजिट में एक वर्टेक्स ए है, यहाँ से हम क्या करेंगे कि एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, यानी ए डी जो है एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किए बी सी के ऊपर, यही ए डी जो है इस ट्रायंगल में बेस बी सी के लिए हाइट का काम करेगा। तो सबसे पहले हमको ए डी का वैल्यू इवेल्युएट करना होगा। अब यहाँ पे देख रहे हैं कि एक ट्रायंगल ए डी सी दिख रहा है और एक ट्रायंगल ए डी बी दिख रहा है, दो ट्रायंगल दिख रहा है। दोनों ट्रायंगल में आते हैं तो क्या दिखता है, सो देखिए पहले ट्रायंगल में भी ए डी है, दूसरे ट्रायंगल में भी ए डी है, पहले में भी 90 डिग्री है, दूसरे में भी 90 डिग्री है। 90 के सामने वाले साइड को हाइपोटेनस बोलते हैं और इसमें भी 90 के सामने वाला साइड हाइपोटेनस है, यानी दोनों ट्रायंगल राइट एंगल है, दोनों का हाइपोटेनस इक्वल है और दोनों में एक साइड कॉमन ही हो जा रहा है, यानी आर एच एस से दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होगा। और जब दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होगा तो सी पी सी डी से बी डी जो है किसके इक्वल हो जाएगा, तो सी डी के इक्वल हो जाएगा, यानी टोटल बी है तो हम इतने को क्या लिखेंगे, तो बी बाई टू, इसको भी क्या लिखेंगे, तो बी बाई टू। तो आइए इतने को पहले हम लैंग्वेज में लिखते हैं, प्रूफ लास्ट में लिखेंगे, पहले हम सपोज करते हैं सोल्यूशन में। लिखते हैं suppose A B C is an isosceles triangle in which, यानी जिसमें ए बी जो है किसके इक्वल है, तो ए सी के। इसके वैल्यू को हम लोग क्या मान के चल रहे हैं, तो ए यूनिट्स। और जो थर्ड साइड है यानी बी सी, इसको क्या मान के चल रहे हैं, तो बी यूनिट्स। अब यहाँ से प्रूफ हमको क्या करना है, सो लिखते हैं। तो प्रूफ करना है कि ए बी सी जो Isosceles Triangle है इसका एरिया क्या होगा, तो B by four into square root of four A square minus B square square units. यही हमको प्रूव करना है। कंस्ट्रक्शन में हमने क्या किया, इसको भी डालते हैं। कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन में क्या किए हैं, लिखेंगे draw A D perpendicular on B C. अब हम क्या करेंगे, आपको बताएं कि ए बी डी और ए सी डी दोनों ट्रायंगल जो है कॉन्ग्रुएंट होगा, ठीक है। तो प्रूफ में पहले इसको डालते हैं, लिखेंगे since triangle A C D congruent होगा किसके, तो ए बी डी के। ए बी डी के कैसे, तो आपको हम बताएं कि आर एच एस क्राइटेरिया से, ठीक है। यानी दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होगा, तो कॉन्ग्रुएंट होने का मतलब कि बी डी जो है किसके इक्वल होगा, सी डी के, और टोटल वैल्यू बी के इक्वल है, यानी दोनों B by two B by two के इक्वल हो जाएगा। अब हम क्या करते हैं कि हमको मेनली जो है ए डी इवेल्युएट करना है। ए डी इवेल्युएट कर लेंगे तो बेस तो पहले से पता है ही, उसके बाद आसानी से हम एरिया को प्रूफ कर पाएंगे। तो ए डी इवेल्युएट करने के लिए आपको दो ट्रायंगल दिख रहा है, एक ए डी सी दिख रहा है, एक ए डी बी दिख रहा है। दोनों ट्रायंगल में, दोनों सेमी ट्रायंगल है, दोनों में किसी एक ट्रायंगल में हम आकर के पहले हम किसको इवेल्युएट करेंगे, तो ए डी को इवेल्युएट करेंगे। तो आइए किसी एक ट्रायंगल में हम आते हैं, पहले लिखेंगे यहाँ से now in triangle A D C में ही आते हैं। तो ए डी सी एंगल जो है 90 डिग्री का है, तो यहाँ से पाइथागोरस थ्योरम से लिखा जा सकता है कि H square equal to P square plus B square होता है। तो 90 के सामने वाला साइड ही लॉन्गेस्ट साइड है, यानी हाइपोटेनस का काम करेगा। तो ए सी स्क्वायर को हम लोग लिखेंगे A D square plus C D square, यानी इसको लिखा जा सकता है पहले A D square plus C D square equal A C square. तो A D square equal to हो जाएगा A C square plus C D square, इधर आकर के माइनस सी डी स्क्वायर हो जाएगा। वैल्यू पुट करते हैं तो ए सी का जो वैल्यू है ए है, यानी ए का स्क्वायर हो जाएगा। सी डी का जो वैल्यू है बी बाई टू है, तो बी बाई टू का होल स्क्वायर हो जाएगा। यानी ए डी स्क्वायर को लिखा जा सकता है A square minus B square by four by one कर सकते हैं।
तो ए डी स्क्वायर हो जाएगा वन और फोर का एलसीएम फोर, फोर में वन से डिवाइड करते हैं फोर, ए स्क्वायर में मल्टीप्लाई कर देते हैं four A square minus four से फोर डिवाइड करते हैं वन, वन से बी स्क्वायर मल्टीप्लाई करते हैं तो बी स्क्वायर हो जाएगा। यानी यहाँ से हम ए डी को लिख सकते हैं, स्क्वायर हटा रहे हैं तो अपोजिट साइड में स्क्वायर उठ जाएगा, तो हो जाएगा square root of four A square minus B square, और नीचे भी स्क्वायर रूट आएगा तो फोर का स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, तो टू हो जाएगा। ये पॉजिटिव में ही होगा क्योंकि ए डी एक लेंथ को इंडिकेट करेगा और लेंथ यहाँ पे यहाँ पे समझिए हाइट वगैरह है तो कभी निगेटिव हो नहीं सकता। यानी ए डी मिला square root of four A square minus B square by two. एक तरीके से समझिए कि आपका Isosceles Triangle का क्या हो गया, हाइट हो गया। कब, जब ये जो है इक्वल साइड को इंडिकेट कर रहा है और बी जो है आपके एक तरीके से बेस को इंडिकेट कर रहा है, तो इस फॉर्मूला से आप हाइट को भी इवेल्युएट कर सकते हैं। अब हमको क्या करना था, तो इस ट्रायंगल के एरिया को प्रूव करना था, तो लिखेंगे therefore area of triangle A B C, तो आप जनरल फार्मूला जानते हैं one by two base into height, तो वन बाई टू यहाँ भी काम करेगा। बेस फिलहाल हम बी सी को ले रहे हैं, तो बी सी के लिए जो कॉरेस्पॉन्डिंग हाइट होगा ये आपका ए डी बनेगा। तो यहाँ से लिखेंगे area of triangle A B C equal one by two, B C का वैल्यू आपका कितना है तो बी यूनिट है, इंटू ए डी का वैल्यू क्या है तो square root of four A square minus B square by two है। यानी इसको फाइनली लिखा जा सकता है area of triangle A B C equal B by two two जा four into square root of four A square minus B square, square units में आ जाएगा क्योंकि यहाँ दो बार मल्टीप्लाई वगैरह होगा। देख रहे हैं ना, एक लेंथ यहाँ पे है और यहाँ पे लेंथ है तो खैर यहाँ पे आपका स्क्वायर यूनिट होगा, लेकिन रूट के बाहर आएगा तो सीधे यूनिट हो जाएगा, तो दोनों यूनिट मल्टीप्लाई होगा यानी स्क्वायर यूनिट में जाएगा। जानते भी हैं आप कि एरिया स्क्वायर यूनिट में ही होता है। तो area of triangle ABC क्या आ गया, B by four into square root of four A square minus B square square unit. इसमें ए जो है आपके इक्वल साइड को इंडिकेट कर रहा है, बी जो है इसके बेस को इंडिकेट कर रहा है। यानी इक्विलेटरल ट्रायंगल का अगर इक्वल साइड दिया हुआ, बेस दिया हुआ, तो इस फॉर्मूला का यूज करके आसानी से आप उसके एरिया को इवेल्युएट कर सकते हैं। साथ साथ अगर आपको जरूरत पड़ता है तो आप हाइट को भी इवेल्युएट कर सकते हैं। यानी इस वीडियो में Isosceles Triangle के एरिया का जो फॉर्मूला होता है उसका डेरिवेशन हम लोग देखे हैं। आशा करते हैं कि आपको समझ में आया होगा। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा, पॉसिबल हो तो शेयर भी कीजिएगा, और नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में। Thank you.